अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बात करनी है Mandible bone के बारे में। तो ये हमारे पास क्या है? Mandible bone है। अब Mandible bone को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक है हमारे पास बॉडी, ये है एंगल और ये है हमारे पास रेमस। बॉडी, एंगल और रेमस, ठीक है। ये हमारे पास स्ट्रॉन्गेस्ट बोन है फेस की और ये स्कल के साथ किसने अटैच होती है? हमारे पास एक टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट बनता है जो किन के दरमियान में होता है? टेम्पोरल बोन ऑफ स्कल और मैंडिबल के दरमियान। यहाँ पे हमारे पास टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट बनेगा। मैंडिबल जिसको लोअर जॉ भी कहते हैं, उसको इस डायग्राम के थ्रू भी देखते हैं, दोबारा से देखते हैं। ये हमारे पास क्या बन रही है? हॉर्स शू शेप्ड की ना बॉडी बन रही है, हॉर्स शू शेप्ड, ठीक है। ये बॉडी है, ये उसका एंगल आ गया और ये हमारे पास बन रहा है रेमस, ठीक है। अब जो बॉडी है ना, सबसे पहले अगर हम उसकी बात करें ना, तो हमने उसको आउटर सरफेस में डिवाइड किया हुआ है, मतलब ये जो हमें सामने से नजर आ रही है, और इनर सरफेस में, मतलब ये वाली इस डायग्राम में इनर सरफेस दिखाई हुई है बॉडी की, और यहाँ पे हमारे पास क्या है? आउटर सरफेस। इसी तरह उसका एक अपर बॉर्डर होगा जिसको हम एल्वियोलर बॉर्डर भी कहते हैं, जहां पे हमारे पास क्या होंगे? सॉकेट होंगे टीथ के, और एक हमारे पास लोअर बॉर्डर होगा जो हमारे पास बेस बनाता है। मैंडिबल का ना एक राइट हाफ होता है और एक लेफ्ट हाफ होता है, ठीक है। राइट हाफ और लेफ्ट हाफ आगे जाके मिलते हैं आपस में और एक लाइन बना देते हैं जिसको हम कहते हैं सिम्फिसिस मेंटी। क्या कहते हैं? Symphysis menti. Right half of mandible और लेफ्ट हाफ ऑफ मैंडिबल आगे मिड लाइन में जाके एक लाइन बनाते हैं जिसको हम कहते हैं सिम्फिसिस मेंटी। हम ये बॉडी का आउटर सरफेस एरिया देख रहे हैं, तो आउटर सरफेस एरिया में ना हमारे पास एक ट्रायंगुलर प्रोजेक्टिंग एरिया बनता है मिड लाइन में, बिल्कुल मिड लाइन में एक ट्रायंगुलर प्रोजेक्टिंग एरिया बनता है जिसको हम कहते हैं मेंटल प्रोट्यूबरेंस। क्या कहते हैं? मेंटल प्रोट्यूबरेंस। अब इस मेंटल प्रोट्यूबरेंस के इन्फीरोलेटरली अगर हम जाएंगे, इन्फीरोलेटरली जाएंगे तो ये दो ट्यूबरकल बनाता है, एक जिसको हम कहते हैं मेंटल ट्यूबरकल, एक इधर ट्यूबरकल और एक इस साइड पे ट्यूबरकल, तो हम उसको कहते हैं मेंटल ट्यूबरकल। मेंटल प्रोट्यूबरेंस ने इन के अगर हम इन्फीरोलेटरली जाएंगे तो हमारे पास एक ट्यूबरकल बनता है जिसको हम कहते हैं मेंटल ट्यूबरकल। ऊपर हमारे पास इंसाइजर टीथ पड़े हुए हैं, नीचे हमारे पास मेंटल ट्यूबरकल है। इन दोनों के बीच में हमारे पास एक फोसा बनता है जिसको हम कहते हैं इंसाइसिव फोसा, ठीक है। ये हमारे पास आ गया central incisor, lateral incisor, canine, First premolar, second premolar, first molar, second molar और थर्ड मोलर, ठीक है। अब फर्स्ट प्री मोलर और सेकंड प्री मोलर के मिड में ना, मिड में हमारे पास कह लें कि अगर हम मिड में देखें और नीचे आए तो ना यहाँ पे हमारे पास एक फोरामन पड़ा होता है जिसको हम कहते हैं मेंटल फोरामन। क्या पड़ा होता है? Mental foramen. First premolar, second premolar के मिड में हमारे पास एक पड़ा होता है मेंटल फोरामन, ठीक है। अब ये हमारे, हमने देखा था ये हमारे पास रेमस है। रेमस का भी ये क्या है? एंटीरियर बॉर्डर। रेमस का एंटीरियर बॉर्डर है। वहां से ना एक लाइन आती है, वहां से एक लाइन आती है और वो कंटिन्यू होती है, कहाँ तक जाती है? मेंटल ट्यूबरकल तक जाती है। ये लाइन कहाँ तक जाती है? मेंटल ट्यूबरकल तक। इस लाइन को हम कह देते हैं ओब्लीक लाइन। क्या कहते हैं? ओब्लीक लाइन। ये हमारे पास आउटर सरफेस हो गई है। इनर सरफेस ऑफ बॉडी में हमारे पास एक लाइन बनती है जो कहाँ से स्टार्ट होती है? ये हमारे पास है थर्ड मोलर। यहाँ से एक लाइन स्टार्ट होगी और कहाँ तक जाएगी? मीडियन एरिया तक जाएगी। इस लाइन को हम कहते हैं माइलोहायोइड लाइन। क्या कहते हैं? माइलोहायोइड लाइन। अच्छा, माइलोहायोइड लाइन के नीचे क्या पड़ा होता है? नीचे एक फोसा होता है जिसको हम कहते हैं सब मैंडिबुलर फोसा। क्या पड़ा होता है? सब मैंडिबुलर फोसा होता है नीचे, और उसके अंदर क्या पड़ा होता है? सब मैंडिबुलर ग्लैंड पड़ा होता है। और माइलोहायोइड लाइन के ऊपर अगर हम देखेंगे तो हमारे पास सब लिंगुअल फोसा आता है और उसके अंदर सब लिंगुअल ग्लैंड पड़ा होता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने सिम्फिसिस मेंटी की बात की थी। अगर हम ये कि यहाँ पे राइट हाफ और left half of the bone जो है वो उस लाइन पे जाके मिलते हैं। अगर हम उस सिम्फिसिस मेंटी के पोस्टीरियरली देखें तो हमारे पास चार एलिवेशन होती हैं। कितनी होती हैं? चार एलिवेशंस आती हैं। दो सुपीरियर होती हैं जिनको हम कहते हैं सुपीरियर जीनियल ट्यूबरकल या सुपीरियर मेंटल स्पाइन, और दो नीचे की तरफ होती हैं जिनको हम कहते हैं इंफीरियर मेंटल स्पाइन या इंफीरियर जीनियल ट्यूबरकल्स, ठीक है। Superior genial tubercle, inferior genial tubercles, ठीक है। दो ऊपर होंगे, दो सुपीरियरली, उनको हमने सुपीरियर कहा, जो दो नीचे होंगे उनको हमने क्या कहा? इंफीरियर जीनियल ट्यूबरकल्स का नाम दिया, ठीक है। अब हमने देखा कि इस बॉडी के ऊपर का जो हमारे पास बॉर्डर बनता है उसको हमने अपर बॉर्डर का, बॉडी के ऊपर हमारे पास अपर बॉर्डर था बॉडी का, जिसको हम एल्वियोलर बॉर्डर भी कहते हैं, और उसके अंदर क्या होता है? सॉकेट्स पड़े होते हैं टीथ के लिए। किसके लिए पड़े होते हैं? टीथ के लिए। अब जो लोअर बॉर्डर है मैंडिबल के, लोअर बॉर्डर के भी मीडियन रीजन पे जहाँ पे ईच हाफ ऑफ मैंडिबल मिलते हैं, उस रीजन पे ना हमारे पास लोअर बॉर्डर ऑफ मैंडिबल पे दो ओवल डिप्रेशन बनते हैं ईच हाफ पे, जिनको हम कहते हैं डायगैस्ट्रिक फोसा। रेमस की बात करें तो रेमस क्वाड्रिलेटरल इन शेप होता है। इसकी दो सरफेसेस होती हैं, जो बाहर की तरफ होती है वो लेटरल सरफेस होती है और जो अंदर की तरफ होती है उसको हम कहते हैं मीडियल सरफेस। यहाँ पे शो की हुई अंदर की तरफ मीडियल सरफेस, ठीक है। बाहर लेटरल सरफेस, अंदर मीडियल सरफेस। चार बॉर्डर होते हैं इसके, एंटीरियर बॉर्डर और अपर बॉर्डर जो कि कर्व्ड होता है और थिन होता है, और ये हमारे पास एक नोच बनाता है जिसको हम कहते हैं मैंडिबुलर नोच। उसके बाद हमारे पास पोस्टीरियर बॉर्डर आ जाता है और एक हमारे पास आ जाता है लोअर बॉर्डर। अब लोअर बॉर्डर क्या होता है, बेसिकली ये बेस ऑफ मैंडिबल थी, बेस ऑफ मैंडिबल की बैकवर्ड कंटिन्यूशन से हमारे पास लोअर बॉर्डर बनता है रेमस का, ठीक है। अच्छा, अब इसके दो प्रोसेसेस हैं, एक है कोरोनोइड प्रोसेस है और एक हमारे पास है condyloid process. Coronoid process triangular in shape होता है, ठीक है, और इसका एंटीरियर बॉर्डर जो है कोरोनोइड प्रोसेस का वो रेमस के एंटीरियर बॉर्डर के साथ कंटिन्यू होता है, और जो इसका पोस्टीरियर बॉर्डर है कोरोनोइड प्रोसेस का वो मैंडिबुलर नोच के साथ कंटिन्यू होता है। कॉन्डिलॉइड प्रोसेस का हेड होता है जो कि एक्सपेंडेड होता है और ये हेड जो है टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट बनाता है। फिर नेक आ जाती है इसके नीचे और यहाँ पे anterior surface of condyloid process में हमारे पास एक डिप्रेशन बनता है जिसको हम कहते हैं टीरिगोइड फोविया। ये रेमस की लेटरल सरफेस है जो बाहर की तरफ है और ये फ्लैट होती है और इसके ऊपर जो है कह लें ओब्लिक रिजेस होते हैं बहुत ज़्यादा। ये मीडियल सरफेस ऑफ मैंडिबल है। रेमस के सेंटर से थोड़ा सा अबव जाएं तो हमारे पास एक फोरामन बनता है जिसको हम कहते हैं मैंडिबुलर फोरामन। मैंडिबुलर फोरामन के एंटीरियर मार्जिन पे एक टंग लाइक प्रोजेक्शन होती है जिसको हम कहते हैं लिंगुला। क्या कहते हैं? लिंगुला, ठीक है। अब मैंडिबुलर फोरामन मैंडिबुलर कैनाल बनाता है जो कि नीचे जाती है, बॉडी में जाती है और मेंटल फोरामन, मेंटल फोरामन में जाके ओपन होती है वो कैनाल, ठीक है। अब इसके नीचे मैंडिबुलर फोरामन के नीचे एक ग्रूव बनता है जिसको हम कहते हैं माइलोहायोइड ग्रूव, और नीचे पड़ा होता है सब मैंडिबुलर फोसा। ये माइलोहायोइड ग्रूव जो है सब नीचे जाता है और सब मैंडिबुलर फोसा में जाके डिसअपियर हो जाता है।